नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुरेश इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालाइज करने वाले हैं, साथ में अपन यहां पर निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम भी समझने वाले हैं। अगर आपने बीटीएसटी लिया है तो बीटीएसटी में किस तरीके से प्लान करना है, मार्केट गैप अप होगा गैप डाउन होगा, हम इसके ऊपर जो है डिस्कशन करेंगे। बात करते हैं इस मार्केट के बारे में। आज मार्केट में अगर देखा जाए निफ्टी बुलिश था। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों ने निफ्टी में अच्छा पैसा बनाया होगा। बैंक निफ्टी बेरिश था। अब बैंक निफ्टी जिस लेवल पे था गाइस, उस लेवल को समझते हुए मैंने एक प्लान किया आपके लिए। मैंने टेलीग्राम पर आपको एक लेवल दिया, अगर आप देखोगे यहीं पर आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा, चेक कीजिएगा। बैंक निफ्टी का 52,500 का पुट ऑप्शन दो बज के बारह मिनट ये मैंने शेयर किया। 160, 175, 198, 225 एंड 250 का मेरा ये हमारा टारगेट था। एंड गाइस अगर अपन चेक करें तो 144, 169, 178, 196, 230 जो मेरा फोर्थ टारगेट था वो भी कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये आप प्रॉफिट्स चेक कर सकते हो, ये प्रॉफिट्स आप चेक कर सकते हो। काफ़ी लोगों ने यहाँ पर इस ट्रेड को उठाया, काफ़ी अच्छा बेनिफिट उठाया। तो गाइस अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। थर्सडे एंड फ्राइडे मैं आपके लिए यहाँ पर फ्राइडे का तो जीरो हीरो आपके लिए फिक्स है, मिलेगा तो पक्का मैं शेयर करने वाला हूँ। एंड सुबह सुबह मैं आपके लिए यहाँ पर एक अच्छे तरीके से अपना एनालाइज शेयर करता हूँ। अगर आप देखोगे तो ये स्टूडेंट कुछ प्रॉफिट्स हैं। ये अगर अपन देखें तो निफ्टी मैंने कहा भी था 24,340 ब्रेक करेगा तो मार्केट डाउन साइड आ सकता है। मार्केट डाउन साइड आया भी था 60 पॉइंट। अगर अपन बैंक निफ्टी का ये मैंने आपको चार्ट भेजा था तो आपके लिए सुबह सुबह आपकी अच्छी खासी हेल्प हो सकती है। मैं इस तरीके से आपको यहाँ पर चार्ट भेज देता हूँ। अगर अपन यहाँ पर देखें तो प्रेसिडेंट एंड यहाँ पर अगर अपन चेक करें तो सब जगह ट्रम्प साहब की जीत हुई है, सभी जगह यहाँ पर ट्रम्प साहब की जीत हुई। तो एक अच्छी बात यह है गाइस कि अपने को यहाँ पर ट्रम्प साहब सब जगह है, सेनेट में भी आ गए, हाउस में भी आ गए और बहुत ही अच्छी तरीके से अपने को नंबर्स देखने को मिले हैं। तो अच्छी बात है कि यहाँ पर ट्रम्प साहब की गवर्नमेंट आई। और गाइस मैंने कहा भी था आप लोगों को, मैं क्लियर बोलता हूँ कि देखो बिटकॉइन ऊपर जाएगा, ये मैंने आपको क्लियर बोल दिया था कि बिटकॉइन ऊपर जाएगा। और बिटकॉइन गाइस सुबह क्या ही फटा है, जिस टाइम पे अपन सो रहे थे उसके बाद साढ़े सात बजे आठ बजे बाद कितना प्यारा बिटकॉइन अपने को फटता हुआ देखने को मिला। तो गाइस ये मैं बोलता हूँ आपको कि अगर आपके पास डेल्टा का अकाउंट नहीं है गाइस तो अकाउंट ओपन करो, क्योंकि Delta India is a legal है। आप इस उसमें कोई आपको टैक्स नहीं देना है, थर्टी परसेंट टैक्स। काफ़ी लोगों के मन में एक शंका होती है टैक्स देना पड़ेगा, नहीं देना पड़ेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके अकाउंट ओपन करो और इस बुल रन के मजे लो। यूपीआई ऑप्शन आ चुका है नए यूज़र्स के लिए, तो अगर आप नए हो तो जाके अकाउंट ओपन करो, आप यूपीआई से फंड ऐड करके ट्रेड कर सकते हो। चलिए किस स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं कि बीटीएसटी। देखो बीटीएसटी अगर देखें तो यहाँ पर ग्लोबल पॉजिटिव है, डाउ जोन पौने तीन परसेंट पॉजिटिव है। रियल टाइम मार्केट देखें तो यूएस के सारे इंडेक्स पॉजिटिव है, वो कम से कम डेढ़ परसेंट से ऊपर पॉजिटिव है। यूएस 2000 5% पॉजिटिव, यूएस टेक 100 डेढ़ परसेंट, यूएस 500 पौने दो परसेंट, यूएस 30 यहाँ पर पौने तीन परसेंट पॉजिटिव है। मतलब ग्लोबल यहाँ पर पॉजिटिव। गिफ्ट निफ्टी अभी मैं जब मैं चेक कर रहा था तो छः पॉइंट पॉजिटिव था, अब ये 24 पॉइंट पॉजिटिव हो चुका है। देखा जाए तो बीटीएसटी के लिए मार्केट में एक गैप अप होने के चांस पूरे के पूरे हैं 98%। अब 2% यार देखा जाए कुछ भी हो सकता है रातों रात में। बात करते हैं, देखो थोड़ा सा बैंक निफ्टी का चार्ट समझो। आप अगर इस वीडियो को एंड तक देखोगे तो कैसे आपको प्योर समझ में आ जाएगा किस तरीके से प्लान करना है, नेक्स्ट टारगेट बैंक निफ्टी का क्या होगा मैं आपको ये बताने वाला हूँ। निफ्टी का नेक्स्ट टारगेट क्या होगा मैं ये बताने वाला हूँ, और किस लेवल पर निफ्टी रिजेक्शन सपोर्ट ले सकता है मैं आपको ये बताने वाला हूँ। देखा जाए तो पूरा बैंक निफ्टी अगर आपको दिख रहा होगा तो एक बैंक निफ्टी इस जोन के अंदर एक इस तरीके से वोलेटाइल हो रहा है, काफ़ी बड़ी एक रेंज बन चुकी है। वहीं पर अगर अपन बैंक निफ्टी में यहाँ पर अगर अपन इंडिकेटर्स देखें तो यहाँ पर प्राइस बुलिश हो चुका है इंडिकेटर बेस पे। बट वहीं अगर अपन निफ्टी को देखें फ्रेंड्स, जो हमारे मेन मेन इंडिकेटर होते हैं 50 M and 20 M A, price ये हमारा 50 एम ए है, 20 एम अगर ब्रेक करेगा तो अपने को यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो लेवल रहेगा 24,550 का रहेगा। अगर इसके ऊपर निफ्टी निकलता तो अपने को निफ्टी अच्छा खासा दे सकता है अपसाइड में। अगर ये फिर वापस अगर 100 EMA के नीचे आता है तो फिर अपने को वापस निफ्टी एक छोटा सा पुल बैक, जब अपन बोलते हैं ना पुल बैक, इस तरीके से लेता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर कुछ लेवल हैं, थोड़ा सा निफ्टी को ध्यान देना कल के लिए क्रिटिकल हो सकता है और बैंक निफ्टी अच्छा हो सकता है। क्यों दिखाता हूँ मैं आपको, चलिए अगर हम बैंक निफ्टी का चार्ट देखो, 4 घंटे का चार्ट है, ठीक है। अगर हम मार्केट का स्ट्रक्चर देखें तो इस तरीके से मेरे को हायर हाई हायर लो देखने को मिल रहा है अभी के लिए फिलहाल में, ठीक है। अगर यहाँ पर मार्केट जो हमारा first point, second point, third point, market इस पॉइंट पे आता था अपने को एक रिवर्सल देने के चांसेस यहाँ पर लग रहे हैं। बट हम इस पॉइंट में बहुत बड़े पॉइंट है, कम से कम 400 पॉइंट है, ये हमारे लिए एक अच्छी खासी ट्रेड बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स ये, ये क्या करते हैं, हम यहीं पर आ जाते हैं 1 घंटे के टाइम फ्रेम पे, ठीक है। और यहीं पर अगर अपन 1 घंटे के टाइम फ्रेम पे देखें तो मार्केट में एक रेंज बन चुकी है। अगर आप देखोगे एक रेंज ये और ऊपर की रेंज ये, हमें यहाँ पर साफ क्लियर नज़र आ रही है कि हमें को इस रेंज के अंदर ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि मार्केट इस रेंज के अंदर क्या होगा, एक तरीके से वॉलेटाइल होगा। हम आ जाते हैं छोटे टाइम फ्रेम में, अगर अपन देखें पूरा का पूरा रेंज के अंदर आ चुका है। सिंपल यहाँ पर क्या करना फ्रेंड्स अपने को कि बैंक निफ्टी जब तक रेंज के बाहर ना निकले तब तक अपने को ट्रेड प्लान नहीं करना है। देखा जाए गैप अप होने के चांस है, सबसे पहली बात तो ये है। मार्केट ये हो सकता है 52,800 के आसपास आपको मार्केट ओपन हो जाए। मार्केट यहाँ पर भी ओपन हो सकता है क्योंकि भैया मार्केट में ग्लोबल एक अच्छी न्यूज़ अपने को देखने को मिल रही है, वो भी एक हमारा मेन कारण है। अगर देखिए मैं आपको एक रूल बता देता हूँ, एक मेरा सेटअप बता देता हूँ।
अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है बाई चांस, यहीं पर मार्केट क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड और डाउन साइड में फिफ्टी टू टू हंड्रेड, इस रेंज के अंदर अगर बैंक निफ्टी ओपन हो रहा है तो गाइस मैं यहाँ पर ट्रेड नहीं करूँगा इस रेंज के अंदर। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर अगर ओपन होकर इसका ब्रेकआउट दे रहा है तो मैं यहाँ तक के लिए सोच सकता हूँ कि हाँ यार मेरे को इस पॉइंट तक कुछ पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो आपके लिए अपसाइड का लेवल होगा fifty two thousand five thirty. अगर ये इसका ब्रेकआउट होता है, प्राइस सस्टेन करता है, तो हमें जो बैंक निफ्टी के जाता हुआ देखने को मिलेगा fifty two thousand six hundred fifty and fifty two thousand seven fifty and fifty two thousand nine hundred. ये लेवल हमारे बैंक निफ्टी में जो है अपसाइड में आपको जाते हुए देखने को मिलेंगे। अगर fifty two thousand two hundred का नीचे सपोर्ट ब्रेक करता है, हमारा फर्स्ट टारगेट होगा fifty two thousand one hundred scalping. ये ब्रेक होगा तो हमारा यहाँ पर सेकंड टारगेट होगा फिफ्टी टू थाउजेंड डाउन साइड में, और अगर ये लेवल ब्रेक हो गया तो अपने को fifty one thousand eight hundred पे प्राइस आता है डाउन साइड में देखने का मिल जाएगा। तो fifty two thousand two hundred का आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर आप वहाँ पर डेटा भी जाके चेक करोगे तो उस लेवल पर आपको पुट वाई देखने को मिलेगा बैंक निफ्टी में। अगर हम यहीं पर चेक कर लेते हैं, बैंक निफ्टी सेलेक्ट करते हैं, तेरह नवंबर अगर अपन चेक करें तो आपको फिफ्टी टू थाउजेंड के लेवल पे पुट वाई ज़्यादा है, प्लस यहाँ पर fifty two thousand two hundred के लेवल पे यहाँ पर put writer plus call writer है। डेटा हल्का सा सिमिलर है तो आपको ध्यान देना ये आपका एक सपोर्ट एरिया है। अगर मार्केट गैप अप करता है, यहाँ पर अगर मार्केट ओपन होता है, मार्केट नीचे आता है, चांसेस ज़्यादा रहेंगे नीचे आने की। अगर ओपनिंग ऊपर देखें fifty two nine hundred and fifty three thousand के लेवल के आसपास अगर ओपनिंग होती है, यहाँ पर अगर ओपनिंग होती है फ्रेंड्स, तो मार्केट ट्रेन लाइन का रिजेक्शन लेके डाउन साइड आ सकता है कम से कम दो सौ से लेके तीन सौ पॉइंट। इसके पीछे का रीज़न ये है कि सारे एसएल नीचे पड़े हुए हैं, सारे स्टॉप लॉस नीचे पड़े हुए हैं, सारे लिक्विडिटी नीचे पड़े हुए हैं। फर्स्ट पॉइंट ये है, अगर नहीं आएगा मार्केट, अगर ओपन हो तो ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा इस तरीके से, फिर मार्केट चांसेस फिर वो क्या करेगा सेकंड हाफ में सभी को ट्रैप करने के लिए एसएल लेने के लिए वापस नीचे आ जाएगा। आप मेरी बात को रिकॉर्ड कर लेना, ये सेटअप को ध्यान देना, आपको पता चल जाएगा ऑटोमेटिक। अगर मार्केट ओपन होते इस रेड कैंडल बना तो चांसेस है कि मार्केट क्या करे थोड़ा नीचे आए दो सौ लेके तीन सौ पॉइंट, लाइक fifty two thousand five hundred के आसपास, fifty two thousand seven hundred के आसपास यहाँ तक मार्केट आए। अगर मार्केट ओपन होते इसे ग्रीन कैंडल बना रहा, धीरे धीरे ऊपर जाता है और क्या होगा मार्केट बारह बजे के बाद एक अच्छा खासा आपको इस तरीके से मार्केट गिरता हुआ देखने को मिलेगा। रीजन क्या, एसएल हंटिंग हो सकती है। अगर डायरेक्ट मार्केट नीचे आया, ओपनिंग देखे नीचे आया, तो आप इस लो और इस हाई को एक फिबोनाची लेवल मार्क कर लेना। मार्केट क्या करे थोड़ा स्कैल्पिंग देगा, मैंने क्या बोला दो सौ पॉइंट की स्कैल्पिंग, उसके बाद एक मार्केट इस तरीके से ऊपर जा सकता है, ठीक है। क्योंकि मैं जब भी एक बड़ा गैप अप होता है तो मैं एक सेटअप ही यूज़ करता हूँ। मैंने आपको सेटअप बताया भी था, मान के चलो यहाँ पर आपकी बैंक निफ्टी की ओपनिंग हुई, ठीक है। मार्केट क्या करता है, इस लो को तोड़ देता है, नीचे आए नीचे आए नीचे। अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं, पुट बाई करते हैं, भाई मार्केट पूरा गैप फिल करेगा। वो क्या करता है, इस जोन पे आके एक रिवर्सल मार देता है। तो आपको इस रिवर्सल को प्लान कर लेना है, प्लस आपको अगर स्कैल्पिंग भी करते हो तो छोटी सी स्कैल्पिंग करके यहाँ पर निकल भी जाना है, ठीक है। मैं सेटअप थोड़ा ये वाला आइडेंटिफाई करता हूँ इस तरीके से, ताकि मुझे यहाँ पर अच्छे पॉइंट्स मिले अपसाइड में, क्योंकि एसएल क्रिएट करेगा मार्केट, फिर क्या करता है, स्टॉप लॉस हंट करके उसके डे हाई तक ऊपर जाता है, फिर उसके बाद साइडवेज हो जाता है। अगर अपन निफ्टी को देखें तो निफ्टी अच्छा चला देखा जाए, पर निफ्टी के लिए जो लेवल होगा, निफ्टी अच्छा क्यों चला, खास करके निफ्टी आईटी की वजह से, क्योंकि ट्रम्प साहब की वजह से। अगर हम देखें थोड़ा सा कुछ लेवल अपन मार्क कर लेते हैं जो अपने को यहाँ पर कुछ लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे अभी के लिए, ठीक है। चलिए जी, हम थोड़ा सा फाइव मिनट टाइम फ्रेम अगर अपन देखें इसमें निफ्टी में, तो ऊपर का लेवल ये, डाउन साइड का लेवल ये रहेगा, ठीक है, स्कैल्पिंग फर्स्ट पॉइंट, ठीक है, ये हमारा एक लेवल ये रहेगा। ओके जी, देखिए देखो देखा जाए 500 के आसपास एक क्लोजिंग हुई है, बट स्कैल्पिंग लेवल आप समझ लो। पहले तो स्कैल्पिंग ही रहेंगे क्योंकि ऊपर पी एस वाई लेवल है हमारा fifty sorry twenty four thousand five hundred का एरिया है। देखिए अगर ये लेवल ब्रेकआउट देता है, पहली बात तो मार्केट ऐसे गैप अप भी हो सकता है। अगर मार्केट यहीं पर ओपनिंग लेके 24,550 जो मैंने आपको लेवल इंडिकेटर बताया था डेली टाइम फ्रेम में, अगर इसका ब्रेकआउट होता है फर्स्ट टारगेट होगा 24,600। अगर 24,600 के ऊपर निफ्टी सस्टेन करने लग गया तो फिर अपने लिए फ़ायदा हो जाएगा। फिर अपने को जो निफ्टी 24,650 एंड 24,700 के एरिया के आसपास अपने को जाता हुआ देखने को ही मिल जाएगा, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। अगर मार्केट इस जोन के अंदर ट्रेड नहीं करना, अगर ये पॉइंट ब्रेक होता है, ये पॉइंट अगर ब्रेक होता है तो अपने लिए एक फर्स्ट टारगेट यहाँ तक बन जाएगा, लाइक 24,350 नीचे अगर प्राइस आता है तो 24,300 हमारा ये फर्स्ट टारगेट होगा। और इसको ब्रेक कर देता है तो फिर अपने को आराम से 24,240 एंड 24,200 के लेवल अपने को जो है निफ्टी में डाउन साइड में देखने को मिल सकते हैं। अब मैं अपना व्यू बता देता हूँ, अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो मैं यहाँ पर आपको एक अच्छा प्रो टिप दे देता हूँ मेरे लिए। देखो मैं यहाँ पर सीधा सा देख रहा हूँ ग्लोबल को, भैया ग्लोबल में पॉजिटिव न्यूज़ है, तो मेरा फर्स्ट रोल फर्स्ट ट्रेड का जो प्लान होगा ये होगा। अगर मार्केट रेड कैंडल बना के डायरेक्ट नीचे आ रहा है तो छोटा स्कैल्पिंग करूँगा 50-60% के आसपास, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो वहाँ पर मैं क्या करूँगा, थोड़ी देर बाद एक ट्रेड प्लान करूँगा सेल साइड में, क्योंकि मार्केट क्या करेगा, सभी की एसएल हंट करेगा। आप साइकोलॉजिकल सोचो, सभी लोगों को पता है कि भैया ट्रंप जीत चुका है, हाँ जी जीत चुका है, यूएस में पॉजिटिव मार्केट पॉजिटिव भी हो चुका है और वो अच्छा खासा ऊपर भी जाएगा, बट मार्केट इसका उल्टा भी कर सकता है। अगर 90% बाइंग सोचेंगे ना तो दस परसेंट फिर कैसे पैसा बनाएंगे, थोड़ा सोचिएगा। तो मार्केट क्या करेगा, ऊपर लेके जाएगा, ऊपर लेके जाएगा, फिर लास्ट टाइम पे सभी के स्टॉप लॉस हंट कर देगा। टॉप पर जो टॉप पे बैठेगा उसको ट्रैप कर देगा, उसको बोलेगा भाई एक काम कर तो B T S T hold करके रख, एक्सपायरी तक आएगी, एक्सपायरी तक उसको होल्ड करना, डीके होगा, वहीं पर तेरा सारा कैपिटल समाप्त हो जाएगा। तो चांसेस ये हैं। फर्स्ट सेटअप ये है, अगर ओपन से नीचे आता सिक्सटी परसेंट तक सोचूंगा, और अगर यहाँ पर मेरे को बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी ना तो मैं बैंक निफ्टी को यहाँ पर बाई करके सोचने वाला हूँ, ठीक है। एंड गाइस अकाउंट ओपन नहीं किया तो डेल्टा इंडिया में अकाउंट ओपन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सेम निफ्टी में रहेगा। निफ्टी को थोड़ा सा अवॉइड कर सकता हूँ क्योंकि उसकी कल एक्सपायरी है, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। मैं थोड़ा सा देखा जाए तो बैंक निफ्टी में थोड़ा सा फोकस करूंगा क्योंकि निफ्टी एक्सपायरी थोड़ा सा साइडवेज भी हो सकता है। अगर आप निफ्टी के डेटा चेक करोगे ना तो निफ्टी के twenty four thousand five hundred plus twenty four thousand four hundred के लेवल के आसपास डेटा सिमिलर हो चुका है। जहां पर क्लोजिंग दी ना इसके आसपास यहाँ पर डेटा सिमिलर हो चुका है। मतलब वो चाहते हैं सेलर की मार्केट क्या करे उसी जोन के अंदर थोड़ा साइडवेज है, थोड़ा सा बैंक निफ्टी की तरफ फोकस कीजिएगा। इसीलिए मैंने आपको आज बैंक निफ्टी इतना डीप बताया हूँ। तो गाइस ये था हमारा video Nifty bank Nifty prediction का। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा तो यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस, अगर आपकी इच्छा है तो मेरे भाइयों सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद और जय भारत। आप सभी दोस्तों को यार जय श्री राम।